आज मैं आपको दो माओ मम्ता और जया की कहानी सुनाओंगा मम्ता जया के यहां जाड़ू पोछे का काम करती है दीदी मुझे मा के घर जाना है दिवाली पर आप मेरी तनखा पंदा दिन पहले दे सकती है ठीक है मम्ता आज तो मेरे पास घर पर पैसे नहीं है मैं तुझे कल दे दूँगी मम्ता तु जल्दी से काम कर ले मुझे शालू को होस्पिटल लेकर जाना है चालू का खसरा जब से ठीक हुआ मैं अपने कामों में इतनी व्यस्थ हो गई कि इस पे ध्यान ही नहीं दे पाई अब पिछले एक हफ़ते से इसे खासी और बुखार हो रहा है और दिन पर दिन इसकी तव्यत बिगरती ही जा रही है जी दीदी जी आप फिकर मत करों मैं जल्दी से काम कर लेती हूँ बस वो आंगन धुना था वो मैं कल कर लूँगी मम्ता अपने घर चली जाती है और घर के काम में फ्यस्थ हो जाती है शाम को उसे अचानक शालू और जया का ध्यान आता है दीदी आप शालू को अस्पता लेकर गई है पताने क्या बोला होगा डॉक्टर ने कहीं जाद बिमार तो नहीं है शालू फोन करके पूछ लेती हूँ दीदी मम्ता बोल रही हूँ कैसी है आप शालू तो ठीक है ना क्या बोला डॉक्टर ने मैं तो ठीक हूं ममता पर शालू को डॉक्टर ने निम्मोनिया बताया है और अब अस्पताल में भरती कर लिया है ए भगवान ना जाने किसकी बुरी नजर लग गई दीदी आप शालू का खयाल रखो कुछ जरूरत हो तो बता देना भगवान सब ठीक करेगा दीदी आप चिंता मत करो माबा कितने भी वियस्थ हो उनको बच्चों की सेहत और इलाश पर पूरा ध्यान देना चाहिए अब दीदी से पैसे कैसे मांगो परिशान है बेचारे जया अपनी बच्ची शालू के साथ 10 दिन तक हॉस्पिटल में रहती है उसकी बच्ची के इलाश में 60,000 लग जाते है शालू समय और इलाश के साथ धीरे धीरे ठीक हो जाती है दीदी अब कैसी है शालू कोई घबराने वाली बात तो नहीं है न हाँ ममता शालू अब बहुत बहतर है खत्रे से बाहर है डॉक्टर का कहना है कि आराम करेगी और ठीक से दवा खाएगी तो बिल्कुल ठीक हो जाएगी ममता मैं तुझे इस बार पैसे नहीं दे पाऊंगी शालू के प्राइवेट इलाज में साथ हजार लग गए मैंने खुद रिष्टेदारों से लिये हैं तू सैलरी अगले महीने ले लियो कोई बात नहीं दीदी बच्चे की सेहत से ज़्यादा और क्या होता है भगवान का लाक लाक शुकर है कि शालू अब ठीक है ममता, मेरी बात ध्यान से सुन, तू अपने बच्चों का ध्यान रख, मेरी तरह मत करना कि बच्चों की खासी, बुखार और उनकी टीकों को अन देखा कर दे काश मुझे पहले से पता होता, मेरी गलती से सीख ममता नहीं नहीं दीदी, मैं ध्यान रखूंगी, हम लोग तो पहले ही गरीब है, कुछ हो गया, तो इतने पैसे कहां से लाएंगे प्राइवेट इलाज के लिए मैं इसलिए बोल रही हूँ, क्योंकि बिमारी कभी किसी को बता कर नहीं आती दीदी, आप सही बोल रही है, पर अपने बच्चों को निमोनिया से बचाने के लिए क्या करना चाहिए मुझे? ममता, तुने बच्चों को निमोनिया की टीके लगवाए हैं क्या? याद नहीं दीदी, देखना पड़ेगा हाँ, देख लियो, और उनके खाने पीने का भी अच्छे से ध्यान रखियो पौश्टिक खाना बच्चों को बिमारियों से बचाई रखने में बहुत जरूरी होता है और अभी तो तेरी मुन्नी छे महीने से छोटी है ना? तो ध्यान रखियो, उसे छे महीने तक अपना ही दूद पिलाना है एक और बात, घर की साफसफाई के साथ साथ बच्चे का खाना बनाने या उसे उठाने से पहले हाथ साबुन से धोना कभी मत भूलना जी दीदी अच्छा मम्ता, एक बात तो बता, तुम खाना किस पे बनाती हो? दीदी, चूले पे? तो अपना चूला कमरे से दूर कर लेना जहां बच्चे खेलते हैं और सोते हैं, वहाँ चूले का दूवर नहीं होना चाहिए दूवे से बच्चोंक में निमोनिया और सास की बिमारिया होने का खत्रा रहता है जी दीदी, आज मैं जाते ही चूला बहार रख दूँगी और खाना पनाते वक्त मैं इन सभी बातों का ध्यान रखूंगी मम्ता पूरी रास्ते सोचती जाती है कि कहीं उसके किसी बच्चे को निमोनिया ना हो जाए इसी चिंता में घर पहुशते ही वह बच्चे के टीकी का कार्ड ढूनने लगती है अगले दिन मम्ता जया को फोन करती है दीदी, मुझे मुन्नी को PSC लेकर जाना है इसलिए मैं काम पे देरी से आऊंगी मैंने गर पहुशते ही कार्ड में देखा कि मुन्नी के निमोनिया का टीका रह रहा है ठीक है, कोई जल्दी नहीं है, पहले बच्चों के टीके लगवाले जी दी दी कितना अच्छा हो अगर हम सभी अपनी गलतियों से सीखे और सीख कर दूसरों को भी जानकारी दे ताकि वो हमारी तरह भूल ना करे क्या आप जानते हैं कि निमोनिया जैसी खातक बिमारी का बच्चाव किया जा सकता है बच्चों को 6 महीने तक अपना दूद पिलाए समय समय पर टीके लगवाए और खाने पिने साफ सफाई का ध्यान रखे जुलहे के धुए से बच्चों को दूर रखे